माचिस की जलती तीली से टेबल लैंप जलाना ये प्रोजेक्ट विद्यूत प्रकाशिय प्रभाव यानि फोटो एलेक्ट्रिक एफेक्ट पर अधारित है जब माचिस की एक तीली जलाई जाती है और इसका प्रकाश फोटो समवेदी यानि फोटो डिटेक्टर या लडियार पर पर पड़ता है तो प्रकाश से पैदा होनी वाली विद्यूत से परिपत पूरा हो जाता है और इसके फल स्वरूप विद्यूत बल्ब जलने लगता है आवश्यक सामगरी एक बैटरी एक टेबल लैंप जिसमें छे वोल्ट का बल्ब लगा हो एक LDR या फोटो डिटेक्टर एक 2N 1177 ट्रांजिस्टर चास किलो ओम वाला पोटेंशियो मीटर एक स्विच और प्लास्टिक की एक शीट प्लास्टिक की एक शीट लें फोटो डिटेक्टर या LDR को धातू की एक टोपी से ढखें और सभी इलेक्ट्रोनिक घटकों को इस शीट पर तार द्वारा चोड़ें टेबल लैम्प के दोनों टर्मिनलों को परिपत से जोड़ें जब भी आप बल्ब के जलने का प्रदर्शन करना चाहें तब स्विच को आउन करें फिर एक माचिस की तीली जलाकर फोटो डिटेक्टर या LDR के पास लाएं बल्ब जलने लगेगा जब तक टेबल लैम्प के बल्ब का प्रकाश डिटेक्टर पर पड़ेगा परिपत पूरा रहेगा जब बल्ब बुझाना हो तब आपको परिपत में लगाएगे में स्विच को आउफ करना पड़ेगा